आंध्र प्रदेश के Visakhapatnam में स्थित एक प्लांट से आज सुबह जहरीली गैस का रिसाव हुआ, जिसकी वजह से वहां मौजूद नौ लोगों की मौत हो गई, तो वहीं हजारों की संख्या में लोग इससे बीमार पड़ गए। ऐसे में आइए जानते हैं ये कौन सी गैस है जो इतनी जहरीली हो सकती है। साथ ही यह भी जानेंगे कि आखिर इस प्लांट में ऐसा क्या बनता है जिसकी वजह से इस तरह की जहरीली गैस का रिसाव हुआ। Visakhapatnam की इस Factory से जिस जहरीली गैस का रिसाव हुआ उसे स्टीरीन कहते हैं। इसे केमिस्ट्री की भाषा में एथिनील बेंजीन भी कहा जाता है। यह एक सिंथेटिक केमिकल है जो रंगहीन लिक्विड के रूप में दिखता है। हालांकि काफी समय से इस गैस को रखा जाए तो हल्के पीले रंग का भी दिखने लगता है। स्टीरीन बहुत ही ज्वलनशील होती है और जब यह जलती है तो बहुत ही जहरीली गैस रिलीज करती है। इस गैस का इस्तेमाल मुख्य तौर पर पॉलीस्टीरीन प्लास्टिक बनाने में किया जाता है। इस गैस की चपेट में आने से मनुष्य का सेंट्रल नर्वस सिस्टम बुरी तरह खराब हो सकता है, सुनने की क्षमता भी खत्म हो सकती है, तो वहीं दिमागी संतुलन भी खत्म होने का पूरा आसार होता है। बाहरी वातावरण में आने के बाद स्टीरीन ऑक्सीजन के साथ आसानी से मिक्स हो जाती है। नतीजतन हवा में कार्बन मोनोऑक्साइड की मात्रा बढ़ने लगती है। इसके संपर्क में आने के बाद लोगों के फेफड़ों पर इसका बुरा प्रभाव पड़ता है, वे घुटन महसूस करने लगते हैं। यह गैस बाद में दिमाग और रीढ़ की हड्डी पर भी असर डालने लगती है। इसी वजह से गैस के संपर्क में आने वाले स्थानीय लोग सड़कों पर इधर उधर गश खाकर गिरने लगे। दरअसल में स्टीरीन न्यूरोटॉक्सिन गैस है, जिसके संपर्क में आने के बाद सांस लेने में भी दिक्कत होने लगती है। इससे दस मिनट के भीतर प्रभावित व्यक्ति की मौत हो सकती है। इस गैस के संपर्क में आने वाले हजारों लोगों में बड़ी संख्या बच्चों की शामिल है। इन्हें प्राथमिकता के आधार पर अस्पताल में भर्ती भी कराया गया है। तो वहीं मरने वालों में भी एक आठ साल की बच्ची शामिल है, तो वहीं इनमें दो बुजुर्गों की भी मौत हो चुकी है। इस गैस का लगभग आसपास के तीन किलोमीटर पर बुरा असर पड़ा है। इसकी वजह से कई छोटे मोटे एक्सीडेंट भी हो गए हैं, क्योंकि गाड़ी चलाने वालों पर गैस का बुरा असर पड़ रहा था और वह देखते ही देखते बेहोश हो जा रहे थे। मौके पर लोगों को बचाने के लिए नेशनल डिजास्टर रिस्पांस फोर्स यानी एन डी आर एफ की टीम भी पहुंच चुकी थी। Visakhapatnam के जिस जगह पर यह Gas Leak हुई उसके आसपास के तीन किलोमीटर के दायरे में दहशत का माहौल है। वहां कई लोगों को सांस लेने में अभी भी दिक्कत हो रही है, तो कई लोगों के शरीर पर चकत्ते पड़ने और आंखों में जलन होने की शिकायत भी है। दरअसल में यह gas South Korean company L G Polymers के प्लांट से लीक हुई है। इस प्लांट में पॉलीस्टीरीन बनाई जाती है, यानी ऐसी प्लास्टिक जिसका खिलौनों और बाकी उपकरणों को बनाने में बड़े पैमाने पर इस्तेमाल किया जाता है। प्लांट में स्टीरीन गैस का इस्तेमाल इसी प्लास्टिक को बनाने के लिए हो रहा था। यह प्लांट Visakhapatnam शहर के बाहरी हिस्से में स्थित है।
यह घटना इतनी दुखद है कि लोगों को भोपाल गैस त्रासदी की याद दिलाती है। मेरा नाम है उत्कर्ष, कैमरे के पीछे थे रविंद्र जी।